Hello friends, hi, good evening. My name is Urvashi Joshi and this is my channel triple three Highpriestess. दोस्तों आज मैं आपको जो ना बताऊंगी कि ट्विंस Originally कैसे होते हैं। ठीक है, जो मैंने समझा है इतने सेशंस लेके और जो मैंने खुद की जर्नी को ऑब्जर्व किया अपनी लाइफ की, उसके हिसाब से बताती हूँ कि ट्विंस Originally कैसे होते हैं। और इस 10:10 का मीनिंग जो है मैं दोबारा से एक्सप्लेन करूँगी कि इस 10:10 का क्या मतलब है, क्या एंजल्स कहना चाहते हैं आपको। ठीक है, सो सबसे पहली बात कि ट्विंस जो होते हैं ना बहुत ओरिजिनल होते हैं, ओरिजिनल होते हैं। ठीक है, बहुत ओरिजिनल होते हैं। तो ओरिजिनल मतलब क्या हुआ? ओरिजिनल का मतलब हुआ कि बहुत ज़्यादा फर्स्ट ऑफ ऑल ब्लंट होते हैं। ठीक है, कोई बिल्कुल जो मुंह पे आता है तो मुंह फट भी कह सकते हैं हम, बिल्कुल ब्लंट होते हैं। जो दिल पे वो मुंह पे, ज़बान पे एकदम कैंची की तरह भी कह सकते हैं, चक्कू की तरह भी कह सकते हैं। ठीक है, तेज ब्लंट होते हैं, कोई दिखावा नहीं, कोई नाटक नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं बिल्कुल। ठीक है, कोई घुमा फिरा के बातें नहीं, बिल्कुल सीधी सीधी बात। ठीक है, बहुत काइंड होते हैं, दयालु, बहुत दयालु होते हैं, इनको दूसरों का दर्द होता है, बहुत डीप होते हैं, गहराई में जाके सोचते हैं हर बात को, बहुत डीपली। दिखावा करना, शो ऑफ करना इनको अच्छा नहीं लगता। ठीक है, और बहुत सोच सोच के या नाटकीय अंदाज में बातें करना या फिर नाटकीय अंदाज़ों में चीज़ों को पेश करना, सोच सोच के बोलना, घुमा फिरा के बोलना, ये, ये ओरिजिनल ट्विंस नहीं होते, क्योंकि ये लोग तो बहुत ब्लंट होते हैं, काइंड होते हैं, डीप होते हैं, शो ऑफ इन्हें पसंद नहीं, स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं। तो ये बिल्कुल ऐसे नहीं करते कि बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को जो है सोच सोच के बोल रहे हों या घुमा फिरा के बोल रहे हों, ऐसे बिल्कुल नहीं होते ये। ठीक है, <laughs> सेकंड, बहुत ज़्यादा हाईली इमोशनल होते हैं, बहुत ज़्यादा हाईली इमोशनल होते हैं। इमोशनल लड़का हो या लड़की हो, वो जल्दी इमोशनल हो जाते हैं। ठीक है, किसी से डोमिनेट हो ना हो, अपने फैमिली वालों से डोमिनेट हो जाते हैं ये, सिस्टर से, ब्रदर से, या फिर मम्मी पापा, या मतलब लाइफ में कई बार ये अपनी फैमिली वालों से डोमिनेट होते हैं। ठीक है, मल्टी टैलेंटेड होते हैं। सिंगर्स होंगे ये, बहुत अच्छे राइटर होंगे, पोएट होंगे, डांस बहुत अच्छा आता होगा, बोलना बहुत अच्छा आता होगा, बड़े मल्टी टैलेंटेड रहते हैं, बहुत अच्छे खाना बना लेते होंगे, कई चीज़ें बड़ी अच्छी कर लेते हैं ये, मेकअप बड़ा अच्छा कर लेते हैं। लवर्स होते हैं बहुत बड़े वाले, बहुत इनको लव को जो है इनको डीपली फील करना आता है, डीपली फील करना आता है प्यार को। इन्हें पता है कि प्यार होता क्या है, ठीक है, इनको फील करना आता है लव को बहुत पहले से। बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं ये लोग, बहुत मेहनती, गाइड करना इन्हें बहुत अच्छा आता है और बहुत अच्छे हीलर्स होते हैं, ठीक है, लोगों को मार्गदर्शन करना इन्हें बहुत अच्छा आता है। फियरलेस होते हैं, ठीक है, ज़्यादातर चीज़ों में ये फियरलेस होते हैं, घबराते नहीं हैं, खड़े रहते हैं। किसी के साथ अन्याय हो रहा होगा तो खड़े हो जाएंगे उस बात के बारे में बोलने के लिए, ठीक है। ये ना थोड़े से गुड बॉय और बैड बॉय का ना मिक्स होते हैं, इसका मिक्स होंगे। ओवरऑल बहुत अच्छे होंगे but good boy bad boy का मिक्स, ऐसी गुड गर्ल बैड गर्ल का मिक्स जो बनता है ना, खट्टी मीठी सीता गीता का मिक्स, वो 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 रहते हैं ये। राम श्याम का जो मिक्स रहता है वो वो रहते हैं ये। <laughs> नॉटी भी but at the same time very good भी। अपने कॉलेज में हो, स्कूल में हो, अपने ग्रुप्स के ये लीडर रहते हैं। स्कूल में इनको सबसे ज़्यादा आगे आगे रहेंगे, कॉलेज में भी ये अपने दोस्तों में बड़े फेमस रहेंगे, अलग से चमकते हैं अपने कॉलेजेस में, अपने स्कूल में। इनकी आईज़, इनकी आईज़ डीप होती हैं, बड़ी होती हैं इनकी आंखें, आईज़ इनकी बहुत, सबसे अच्छी चीज़ इनकी ओवरऑल पर्सनालिटी में इनकी आंखें होती हैं। और सबसे बड़ी बात, चलो इस जर्नी में अगर ये लो वाइब्रेशन में चले भी गए चले गए, बट बेसिकली ये लोग बहुत हाई वाइब्रेशन में ही रहना पसंद करते हैं और इसीलिए इनकी जो एनर्जी होती है वो ज़्यादातर लोगों से मैच नहीं करती है, क्योंकि ये मोस्टली बहुत हाई वाइब्रेशन में रहते हैं, बहुत एनर्जेटिक रहते हैं, लोग इनके मुकाबले में जो थोड़ा कम रहते हैं तो इनको जज ज़्यादा करते हैं इस वजह से। सो ये था टोटल, ठीक है, कि ट्विंस Originally कैसे होते हैं। अब रही बात ये 10-10 की, तो दोस्तों ये 10-10 का मतलब आप प्लीज़ समझो। अभी कुछ दिनों पहले एक लेडी मेरे पास आई और वो मुझे बता रही थी कि मैं वो बिल्कुल ज-, मतलब ये जो चीज़ें वो कर रही हैं, जप पढ़ रही हैं, मेडिटेशन कर रही हैं, बाकी सी-, जितनी चीज़ें वो कर रही हैं ना, उसकी वजह से उन्होंने समझ लिया है कि वो एक साध्वी बन चुकी हैं। वो अपने आप को एक साध्वी टाइप का फील कर रही हैं और वो कह रही हैं कि जहाँ मैं काम करती हूँ वहाँ मुझे कोई डोमिनेट करता है कि मैं उसको जवाब दूँ कि ना दूँ। अरे गीता में भी लिखा है कि अन्याय सहने वाला ज़्यादा बड़ा गुनहगार होता है अन्याय करने वाले से। तो इन लोगों ने, आप लोगों ने पता क्या समझ लिया है कि हम ये करते करते बिल्कुल साध्वी बन चुकी हैं। हम साध्वी नहीं बनना है, हमें 10-10 करना है, मटीरियल लाइफ और स्पिरिचुअल लाइफ को बैलेंस करके चलना है हमें।
हमें अपनी मटेरियल लाइफ भी बढ़िया चलानी है, हमें अपनी स्पिरिचुअलिटी को भी, इन दोनों चीज़ों को एक साथ मेंटेन करना है और ऐसे चलाना है। और अगर इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि कोई बिल्कुल ही आपने हरे रामा, हरे कृष्णा या हर वक्त नारायण नारायण या कुछ और इस तरीके से करना, आपने ओरिजिनली रहना है, बिल्कुल ओरिजिनल बिहेव करना है, ओरिजिनल रहना है, जैसे आप फील करते हो बिल्कुल वैसे रहना है। ये नहीं समझना कि स्पिरिचुअल हो गए तो कोई आपको मार के चला जाए तो आप हाथ जोड़ के खड़े रहो, ऐसे नहीं करना। अगर कोई चीज़ गलत दिखाई देती है तो उसके खिलाफ बोलो, खड़े हो उसके आगे। ये नहीं कि हाथ जोड़ के जी कहीं आ, करने दो जिसको जो करना है, ऐसे नहीं करना। 10:10 का मतलब मुझे बहुत पहले मैंने बना दिया था इसकी वीडियो पिछले साल 2019 में कि स्पिरिचुअल मटेरियल और स्पिरिचुअल लाइफ को बैलेंस करके चलना है और आपने अपने ओरिजिनल स्वरूप में ही रहना है ट्विंस ने। पता नहीं बहुत सारे लोगों को ऐसा कैसे होने लग गया अजीब सा कि वो लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा वैसे साध्वी और पता नहीं कैसा सा समझने लग गए हैं, बिल्कुल ही जैसे ओरिजिनल बिहेव नहीं कर रहे हैं, डिफरेंट टाइप का बिहेव कर रहे हैं। सो, दोस्तों बी ओरिजिनल, नाटकीय अंदाज नहीं करने हैं अपना, वही ब्लंट आप लोगों पे ज़्यादा अच्छा लगता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड, काइंड, डीप, है ना, ये सब ज़्यादा अच्छा लगता है। वही ओरिजिनल में रहो, वही आपकी सबसे बढ़िया चीज़ है। सो, ये था मेरा आज का video. Thank you so much, bye bye, take care.